देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बीएसएससी के द्वारा सेकेंड इंटर लेवल की जो है भर्ती निकाली गई है, जिसके लिए आपने फॉर्म को जो है फिल आउट किया हुआ है। तो आप सभी के लिए जो है बहुत बड़ी अपडेट है, क्योंकि जिन्होंने फॉर्म को फिल किया हुआ है उन सभी को जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना है और साथ ही साथ जिनके फॉर्म में किसी प्रकार की कोई भी गलती हो गई है उसको जो है सुधार भी कर सकते हैं। तो दोनों जो है ना काम यहाँ पे शुरू कर दिया गया है, यानी कि आप सुधार भी कर सकते हैं और अपना जो डॉक्यूमेंट है ना उसको भी अपलोड कर सकते हैं। सो इस वीडियो में हमको बताने जा रहे हैं कि किस तरह से आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, किस तरह से सुधार करनी है, किन किन चीज़ों में आप सुधार कर सकते हैं और साथ ही साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, सभी जानकारी जो इस वीडियो में हमने कवर किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बीएसएससी के ऑफिशियल पोर्टल पर आना है, जिसका लिंक आपको नीचे उपलब्ध करा दी गई है। यहाँ पे आएंगे तो 18 जनवरी से जो है शुरू किया गया है और 18 फरवरी तक जो है अपने फॉर्म में किसी प्रकार की आपने गलती किया हुआ है तो उसका एडिशन कर सकते हैं और साथ ही साथ अगर आपने फॉर्म को भरा हुआ है तो अपना जो डॉक्यूमेंट है ना उसको अपलोड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट तो सभी को करने हैं, जो भी फॉर्म को फिल किया हुआ है उन सभी को जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना ही करना है। हालांकि एडिट वही लोग करेंगे और जिनमें कुछ गलती हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे जो है इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं और इसके साथ ही साथ क्या-क्या चीज़ों में आप सुधार कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे इसका विज्ञापन संख्या यहाँ पे देख लीजिएगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बीएसएससी के द्वारा जो है सेकेंड इंटर लेवल भर्ती आई हुई थी, आप में से काफ़ी सारे अभ्यर्थियों के द्वारा जो है फॉर्म को फिल किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आएंगे ना तो सबसे पहले बोला गया है कि आप जो है सुधार कहाँ कहाँ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपके नाम में किसी प्रकार की स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, पिता या फिर माता के नाम में मिस्टेक हो गई है तो सुधार कर सकते हैं। कोटि में आप सुधार कर सकते हैं, प्रमाण पत्र की जो भी संख्या जानकारी दिए हैं उसमें सुधार कर सकते हैं, जन्म तिथि में सुधार कर सकते हैं, जैसे कि आपका दिन और माह में सुधार कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो भी आपका शैक्षणिक या अन्य प्रमाण पत्र की जो निर्गत तिथि होता है और प्रमाण पत्र संख्या होता है उसमें सुधार कर सकते हैं और साथ ही साथ एड्रेस में भी सुधार आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना चीज़ों में आपको जो है सुधार करने का मौका दिया जा रहा है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे बोला गया है कि आपके पास जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होनी चाहिए। देखिए डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग हम बात करें तो सभी डॉक्यूमेंट आपको नहीं देना है, जो भी डॉक्यूमेंट का अकॉर्डिंग आपने जानकारी फिल आउट किया हुआ है फॉर्म भरते समय वही डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे देने हैं। जिसमें मान लीजिए मैट्रिक का अंक प्रमाण पत्र हो गया, मैट्रिक का प्रमाण पत्र हो गया, इंटरमीडिएट का अंक प्रमाण पत्र, मैट इंटरमीडिएट का जो प्रमाण पत्र होता है उसका आपको स्कैन करके अपलोड करना है। फिर यहाँ पे निवास प्रमाण पत्र, अगर E W S, N C L, S C S T प्रमाण पत्र आपने जानकारी दिया हुआ है तो उसको अपलोड करेंगे। दिव्यांग आप हैं तो उसका प्रमाण पत्र, स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित वगैरह वगैरह हैं तो उसका प्रमाण पत्र आप दे सकते हैं। कंप्यूटर से संबंधित अगर आपने जानकारी दिया हुआ है तो कंप्यूटर से संबंधित प्रमाण पत्र और उसका टाइपिंग का जो प्रमाण पत्र है वो भी आपको देना पड़ेगा।
एक आइडेंटिटी प्रूफ के रूप में आपको देना होगा, जो कि कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप दे सकते हैं। उसके बाद भूतपूर्व सैनिक प्रमाण पत्र यदि लागू है, आप हैं तो दे सकते हैं, नहीं है तो छोड़ सकते हैं। अगर आप सरकारी संविदा पे कहीं कार्य करते हैं तो उसका प्रमाण पत्र दे सकते हैं। अगर आप ऐसा मतलब लागू है तो मतलब आप करते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो इसको भी छोड़ सकते हैं। तो जो भी आप डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं वो डॉक्यूमेंट आप दे सकते हैं, यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। इन्होंने बताया हुआ है कि इसका जो फाइल साइज़ रहेगा ना, देख सकते हैं कि यहाँ पे 50 के बीच से लेकर एक एम बी के बीच में रहेगा और पीडीएफ फॉर्मेट में आपको इसको स्कैन कर लेना है, फाइल को तैयार कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे अपलोड करना है। यहाँ पे आएंगे तो देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा, क्योंकि लॉगिन करके ही आप एडिट भी कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। तो लॉगिन करने के लिए आपके पास जो है रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड होनी चाहिए। काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि हमारे पास रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड नहीं है, हम भूल गए हैं। तो यहाँ से अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर को फॉरवर्ड कर सकते हैं, जैसे कि मेल आईडी हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, डेट ऑफ बर्थ डाल के। और अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ से पासवर्ड भी, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ डालकर यहाँ पे फॉरगेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप कर लीजिएगा। इस लिंक पे आने के लिए आप चाहें तो easy to net dot com का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो देखेंगे तो यहाँ पे आपको ऊपर ही लिंक मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक करके आप इस लिंक पे आ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ, बताता हूँ किस तरह से आपको क्या करना है। देखिए, जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से डैशबोर्ड आएगा, जहाँ पे सबसे पहले जो है किसी प्रकार को आपको एडिट करना है तो यहाँ पे आपको एक विकल्प मिल जाएगा जिस पे आप क्लिक करेंगे, जिसमें जो भी जानकारी है, जैसे कि आपने जो भी नाम भरा हुआ है वो नाम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और इसमें अगर किसी प्रकार की स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है तो आप यहाँ पे यस करके नाम को यहाँ पे डाल सकते हैं, जो सही नाम है, ठीक है। इस प्रकार से फादर मदर का भी आप देख सकते हैं और बाकी सभी में देख सकते हैं कि डेट ऑफ बर्थ हो गया, फिर आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट का नंबर हो गया या फिर इशू हो गया, मतलब जितने भी यहाँ पे चीज़ दिए गए हैं ना उसमें आप आसानी से एडिट कर सकते हैं और इसको सुधार कर सकते हैं, ठीक है। तो देख लीजिएगा किसी प्रकार की कोई भी गलती है जिसको सुधार करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सुधार कर लेंगे, ठीक है। सुधार करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना होगा, तो आपका जो फॉर्म है ना यहाँ पे सबमिट हो जाएगा और जो भी आप सुधार के लिए अप्लाई करेंगे वो सुधार यहाँ पे हो जाएगा। तो इस प्रकार से अपना जो है सुधार ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे ना तो सभी में बोला गया है कि क्या आपके फादर के नेम में स्पेलिंग एरर है, तो यस करके आप यहाँ पे सुधार कर सकते हैं, नहीं करेंगे तो देख सकते हैं कि डिसेबल हो जाएगा। तो नो करके अगर सुधार करने की आवश्यकता है तो कर सकते हैं, और नहीं तो आप नो नो करते जाएंगे, जिसमें सुधार करना है उसमें यस करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से सुधार कर लेनी है और इसके बाद इसको सबमिट कर देना है। और आपको लगता है कि नहीं किसी प्रकार की सुधार करने की आवश्यकता नहीं है तो इसको आपको छोड़ देना है, ठीक है। और नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे ना तो आपको जो है यहाँ पे टिक करने का बटन दिया गया है, जहाँ पे आपको टिक कर देना है कि हमारा सभी जानकारी सही है, हमें जो है किसी प्रकार की सुधार की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे टिक करके सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। ओके करने के बाद ध्यान रखिएगा कि बाद में जो है किसी प्रकार का एडिट और चेंज करने का मौका आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ओके कर देंगे। तो ओके करने के बाद अब क्या होगा कि यहाँ पे जो भी क्वालिफिकेशन डिटेल्स है उसमें आप किसी प्रकार की एडिट करना चाहते हैं, जैसे कि आपने टेंथ इंटरमीडिएट या फिर टेक्निकल स्किल में जो भी जानकारी आपने दिया हुआ है तो उसमें भी आप चाहें तो यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे review and edit educational details के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एडिट करने का विंडोज खुलेगा, जिसमें जो भी जानकारी में आपने मिस्टेक किया हुआ है उसको आप इजीली यहाँ से सुधार कर सकेंगे, ठीक है। नीचे आएंगे, इसमें भी सुधार आपको नहीं करना है तो नीचे आएंगे, यहाँ पे टिक करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे ओके करेंगे। अब यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, तो डॉक्यूमेंट में आप देख सकते हैं कि जो भी डॉक्यूमेंट आपको रिक्वायर्ड होगा, जो भी आपने जानकारी दिया होगा, उतना ही डॉक्यूमेंट आपसे मांगे जाएंगे। जैसे कि देख सकते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे बोला गया है ना कि आप जो है टेंथ का जो मार्कशीट है उसको अपलोड कर दीजिए, जिसकी साइज़ जो है पचास से लेकर पचास के बी से लेकर एक एम बी के बीच में होनी चाहिए। फिर यहाँ पे टेंथ पास सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना होगा। देखिए मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों में अंतर होता है, ठीक है। तो मार्कशीट भी होनी चाहिए और सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए। फिर यहाँ पे बारहवीं का देख सकते हैं कि मार्कशीट और उसका यहाँ पे सर्टिफिकेट भी बोला गया है। साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे इसमें जो है वैलिड फ़ोटो आईडी, कोई भी एक आइडेंटिटी का आप दे सकते हैं, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, कोई भी एक आईडी प्रूफ आपको देना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अपना जो है डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे क्रीमी लेयर या फिर आपने कास्ट सर्टिफिकेट की जानकारी दिया होगा तो वही डॉक्यूमेंट जो है अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। तो मेरे कंडीशन में हमने क्रीमी लेयर की जानकारी दिया हुआ है तो यहाँ पे हम क्रीमी लेयर अपलोड करेंगे। आपके कंडीशन में जो है आपके फॉर्म के अनुसार डॉक्यूमेंट अपलोड करने की आवश्यकता होगी, जो कि इंस्ट्रक्शन में बताया गया है उसके हिसाब से आप देख लेंगे। जो भी डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड किए जा रहे हैं उसको यहाँ पे चूज फाइल के बटन पर क्लिक करके अपलोड करेंगे और अपलोड करने के बाद यहाँ पे सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड हो जाएगा, ठीक है। अपलोड हो जाने के बाद आप इसको व्यू करके ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि क्या होता है ना कि कभी-कभी गलती हो जाता है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने में। तो यहाँ पे क्लिक करके जो है सभी को व्यू कर लीजिएगा। तो चलिए मैं फटाफट इसको व्यू कर लेता हूँ। और आपने कोई भी सर्टिफिकेट जो है गलत अपलोड कर दिया हुआ है तो आप उसको यहाँ पे री अपलोड सर्टिफिकेट के बटन पर क्लिक करके री अपलोड भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने सही डॉक्यूमेंट अपलोड किया हुआ है तो यहाँ पे टिक करना है और टिक करने के बाद यहाँ पे फाइनल सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद पूछेगा क्या श्योर है आप यहाँ पे अपना जो भी एडिट किए हैं या फिर डॉक्यूमेंट अपलोड किए हुए उसको सबमिट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे ओके करेंगे तो आपका जो फॉर्म है ना इस तरह से सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद आप ओल्ड एप्लीकेशन को जो है यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, पेमेंट स्लिप को भी निकाल सकते हैं और साथ ही साथ जो भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किया हुआ है या फिर एडिट किया हुआ है उसका प्रिंट आउट आप यहाँ पे क्लिक करके इस तरह से ले सकते हैं, ठीक है। तो इसको व्यू कर सकते हैं और नीचे आएंगे तो देखेंगे तो यहाँ पे आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया हुआ है उसको आप यहाँ पे क्लिक करके व्यू कर सकते हैं।
अब इसका प्रिंट आउट लेना है तो यहाँ पे प्रिंट दिस पेज के बटन पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। प्रिंट आउट निकालने के बाद यहाँ पे क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको लॉन्ग आउट कर देना है, आपका काम यहाँ पे हो गया, ठीक है। तो इस तरह से जो है सभी काम को आपको कर लेना है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है क्लियर करके बता दिया कि आपको जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और किस तरह से अपलोड करने हैं और किस तरह से आप फॉर्म में किसी प्रकार की गलती किए हैं तो उसका सुधार भी आप कर सकते हैं। तो बस एक छोटा सा प्रोसेस है जिसको आपको फॉलो करना है, क्योंकि जिन्होंने भी फॉर्म को फिल किया हुआ है ना, उनका गलती हो या ना हो, उनको एक बार जो है लॉगिन करके आगे बढ़ के जो है डॉक्यूमेंट कम से कम अपलोड करना मैंडेटरी है, क्योंकि डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करेंगे तो आपका जो फॉर्म है ना एक्सेप्ट नहीं हो पाएगा। तो मैंने सभी जानकारी इस वीडियो में कवर कर दिया हुआ है, फिर भी आपके मन में किसी प्रकार कोई सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।